आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi friends, इस क्वेश्चन हमसे पूछा है कि practical unit of pressure SI system में क्या होता है, टॉर, बार, एटमॉस्फेयर या पैस्कल। ठीक है, तो हमें पता है कि ये सारे प्रेशर के यूनिट्स है, राइट, लेकिन जो प्रैक्टिकल यूनिट एसआई सिस्टम में हम लोग यूज करते हैं वो है पैस्कल। तो हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन 4। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है कि 1 एटीएम की जो वैल्यू होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, वो होती है 101325 पैस्कल के बराबर। ठीक है, तो जब हम कोई भी साइंटिफिक स्टडी कर रहे हैं तो हमें अगर छोटे वैल्यू ऑफ प्रेशर को जज करना हुआ तो पैस्कल में उसको जज करना ज़्यादा आसान होगा रादर देन इन एटमॉस्फेयर। ठीक है, अब 1 बार जो होता है वो ऑलमोस्ट इक्वल टू 1 एटीएम ही होता है, राइट। क्या मतलब 1 एटीएम इक्वल्स टू होता है 1.01325 बार। ठीक है, यानी कि ये इसका भी जो वैल्यू है ये भी बहुत ही ज़्यादा होता है पैस्कल से, तो ये हम लोग बार भी यूज़ नहीं करते। टॉर 1 एटमॉस्फेयर इक्वल्स टू हो जाता है तुम्हारा आपका 760 टॉर। ठीक है, राइट, इसको भी हम लोग प्रैक्टिकली यूज़ नहीं करते। हमारा जो एसआई सिस्टम का कन्वेंशनल यूनिट है वो है पैस्कल में, क्योंकि वो हमें एक यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म स्टैंडर्ड देता है सारे कैलकुलेशंस को करने का और एक कंफर्टेबल रेंज ऑफ वैल्यूज के अंदर करने का, इसीलिए हम पैस्कल को यूज करते हैं। अगर हम एटीएम या फिर बार या फिर टॉर को यूज करते तो हमें या तो बहुत ज़्यादा डेसिमल पॉइंट्स के साथ डील करना होता है, जो हमारा कैलकुलेशन, जो हमारे कैलकुलेशंस को डिफिकल्ट बना देता है, इसीलिए हम हमेशा पैस्कल को एसआई सिस्टम में यूज करते हैं। ठीक है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।